हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि सब अच्छे हों और कोविड की इस पीरियड में आप लोग अभी ओमिक्रॉन वायरस काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है तो अपना और फैमिली का काफ़ी ध्यान रखो एंड हेल्थ आप जानते हो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अभी एग्ज़ाम भी आने वाले हैं तो अपनी सेफ्टी को बनाए हुए रखो। प्लस में जो वैक्सीनेशन प्रोग्राम है उसमें भी दोस्तों सपोर्ट करते रहिए और जिनके जो डोज वगैरह पेंडिंग है वो जल्द से जल्द कवरअप है वो करवा लो, ठीक है। अब दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही धांसू टॉपिक लेकर आया हूँ जो कि हमारे यूपीएससी यानी सिविल सर्विसेज के जीएस पेपर थर्ड यानी इकोनॉमिक्स का जो बेसिकली एक टॉपिक है वो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, Inflation. ये वीडियो है वो अगर हम बात करें तो आपके स्टेट पीसीएस हो, चाहे आप किसी यूपीएससी सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हो, सीडीएस वगैरह एसएससी जो भी है, हर एक एग्जाम में आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है क्योंकि आजकल काफ़ी न्यूज़ में रहता है। और दोस्तों हमारे देश में Inflation यानी महंगाई के चक्कर में तो आपको पता है सरकारें बदल जाती हैं, तो हम इसके बारे में जानेंगे कि आखिर सरकारें बदल जाती हैं तो क्या है ये Inflation, मतलब इसके पीछे क्या कहानी है, कौन सा ऐसा तंत्र मंत्र लगा हुआ है, वो सब हम यहाँ पर जानने की कोशिश करने वाले हैं। तो दोस्तों इस लेक्चर में मैं आपको Inflation क्या है, कैसे Inflation यानी महंगाई बढ़ती है, साथ में deflation क्या है, disinflation क्या है, किस तरीके से मार्केट में काम करती हैं, इनके पीछे फैक्टर्स क्या क्या हैं, यानी कि कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो कि इनके लिए क्या है रिस्पॉन्सिबल हैं, प्लस में इनकी मैकेनिज्म क्या रहती है, कैसे ये काम कर रहे हैं Inflation वगैरह, क्या ये अच्छे हैं, क्या ये बुरे हैं, इसके टाइप्स कितने होते हैं, सॉल्यूशंस वगैरह क्या हैं, वो एक एक चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। और लास्ट में मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन भी छोड़ूंगा जो कि आपको कमेंट बॉक्स में आंसर के साथ प्रोवाइड है वो करना है, ठीक है। तो मैं हूं आपका अपना दोस्त देवेंद्र सिंह और चलते हैं दोस्तों आज के सेशन की तरफ, फटाफट Inflation की तरफ हम बढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे फर्स्ट ऑफ ऑल कि आखिर Inflation क्या है। तो इसके लिए दोस्तों मैंने एक बहुत ही सुंदर सा एग्जाम्पल लिया है, उसकी तर्ज पे मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। Inflation यानी महंगाई, हिंदी में इसको महंगाई नाम से हम जानते हैं। दोस्तों सिंपल सी एक चीज़ समझिए आप, मान लो एक आपके सामने यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल दे रखा है कि 1970 के अंदर एक कॉफ़ी का मग था, वो पॉइंट टू फाइव डॉलर, चलो ये मान लो कि 25 पैसे में आता था, ठीक है। 1980 में वो 45 पैसे का हुआ, 1990 में 75 पैसे का, 2000 में 1 रुपये का, और धीरे धीरे अगर हम बात करें मान लो कि 2019 में वो आपका एक रुपये और उनसठ पैसे नहीं साठ रुपये का, एक पॉइंट साठ रुपीज़ का वो हो गया। तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर आपको एक चीज़ दिख रही है कि जो प्रोडक्ट है यानी जो कॉफ़ी है इसकी प्राइस क्या है, चेंज होती जा रही है। कॉफ़ी है इसकी प्राइस चेंज होती जा रही है ओवर द टाइम पीरियड, यानी एक टाइम पीरियड है उसके साथ साथ कॉफ़ी की या कोई भी जो प्रोडक्ट है उसकी प्राइस बढ़ती जा रही है। इसका मतलब आप इसे महंगाई बोल सकते हो। अगर थोड़ा सा हमें बहुत ही बेसिक के साथ हम बात करें तो दोस्तों Inflation एक इंग्लिश वर्ड है और Inflation का इंग्लिश में अगर हम प्रॉपर डिक्शनरी के हिसाब से बात करें तो इसका मतलब होता है हिंदी में फैलाव, यानी चीज़ों का बढ़ना, एक तरीके से बढ़ने के लिए इसका वर्ड यूज़ करते हैं। लेकिन अभी हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इकोनॉमिक्स की, यानी अर्थव्यवस्था की। और दोस्तों अर्थव्यवस्था में बेसिकली कोई भी एक प्रोडक्ट है, ध्यान से सुनना, कोई भी प्रोडक्ट हो चाहे कोई सर्विस हो, उसकी अगर प्राइस है वो बढ़ रही है तो उसको अपन Inflation से काउंट करते हैं, यानी उसको महंगाई हम बोलते हैं। और एग्जाम्पल आपको मैं समझाता हूँ, बहुत ही अच्छा सा एग्जाम्पल। दोस्तों मान लो सबसे अच्छा India में आपको पता है कि जो आपका टमाटर हुआ, आलू हुआ और प्याज हुआ, इनके चक्कर में सरकारें गिर जाती हैं, तो हम टमाटर आलू प्याज की बात कर लेते हैं क्योंकि बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है ये। दोस्तों आपको ध्यान दें, मार्केट में ध्यान इमेजिन लेके चलो, मान लो कि कल आप मार्केट गए और दोस्तों आपको टमाटर मिल रहे हैं दो रुपये के जी। मैंने क्या कहा, कल आप मार्केट गए, आपको वहाँ पर दो रुपये किलो टमाटर मिले, आप लेके आ गए। लेकिन दोस्तों आज वही टमाटर तीन रुपये किलो हो जाए, कोई बात नहीं है, ठीक है। लेकिन आप देख रहे हो अगर महीने भर बाद वही टमाटर आपके दोस्तों अस्सी रुपये के जी हो जाए तो बताओ आप इसको महंगाई बोलोगे नहीं बोलोगे? आप कहोगे ना कि यार मार्केट में बहुत महंगाई बढ़ गई है, कल तो मैं दो रुपये किलो लेके गया था, आज ये रेट होगी। यही दोस्तों Inflation है। तो इसमें दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। Inflation समझने के लिए, महंगाई समझने के लिए हमें दो चीज़ें समझनी है। पहली चीज़ तो ये है कि बेसिकली प्राइस बढ़ती है किस चीज़ की दोस्तों, कोई प्रोडक्ट भी हो सकता है, कोई सर्विस भी हो सकती है। सर्विस का मतलब कैसे है, मान लो कि आप फॉर एग्जांपल मान लो कि आप कटिंग करवाने गए, तो हो सकता है कि आप पिछले महीने कटिंग करवाने गए तो नाई ने आपसे सैलून वाले पचास रुपये लिए, इस बार आप गए तो कहा कि भैया कटिंग करनी है, बाल कटवाने हैं, सत्तर रुपये लगेंगे बाबूजी। आपने कहा भैया क्यों? कहा कि भैया महंगाई बढ़ गई है मार्केट में ही है। तो दोस्तों यहाँ पर सर्विस प्रोवाइड कर रहा है लेकिन फिर भी रेट बढ़ गई है ना, तो ये आपकी Inflation में आप काउंट करोगे। यानी बेसिकली होता क्या है, Inflation का सिंपल सा मतलब ये है, कोई भी गुड्स या सर्विस, यानी कोई भी चीज़ हो या फिर कोई भी आपकी फैसिलिटी सर्विस हो, अगर उसकी प्राइस एक टाइम पीरियड के साथ बढ़ती जा रही है तो इसका मतलब है महंगाई बढ़ती जा रही है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट और आता है, आप सोच के बताना, जब किसी चीज़ की प्राइस बढ़ती है तो वो जो करेंसी है उसकी वैल्यू घटती है बढ़ती है? सोच के बताओ। मैंने आपसे पूछा जब किसी चीज़ की प्राइस बढ़ती है, भैया कॉफ़ी का मग कल आपका तीस दस रुपये का आ रहा था और आज मान लो कॉफ़ी का मग चालीस रुपये का हो गया, तो सोच के बताना दोस्तों जो रुपीस थी इसकी वैल्यू घटी है बढ़ी है? रुपए की आप सिंपल शब्दों में बोलो तो ये बताओ कि रुपए की औकात कम हुई है ज़्यादा हुई है?
अरे भैया औकात कम हो गई, रुपए की वैल्यू घट गई। कैसे घट गई अभी समझाते हैं। देखो सिंपल सी बात ही है, कल क्या हुआ, कल ये था सर दस रुपये में लेके गया दुकानदार के पास, उसने मुझे एक कॉफ़ी का मग दे दिया फटाफट कि ये लो यार पियो कॉफ़ी, चिल मारो, ठीक है, सर्दी का मौसम है, एक गरम गरम कॉफ़ी पियो। लेकिन आज आपको क्या है चालीस रुपये देने पड़े हैं, तब जाके आपको एक कॉफ़ी का मग देना पड़ा है। तो कॉमन सी बात ही है ना कि आज पैसे की वैल्यू घट गई है, यानी आज उस कॉफ़ी की कीमत क्या है चालीस रुपये हो गई है, कल उसी कॉफ़ी की कीमत क्या थी दस रुपये थी। तो सोच के देखो वैल्यू घटी है नहीं घटी है, यानी कॉफ़ी तो वो की वही है एक गिलास, लेकिन आप देखिए पैसा क्या है ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, ज़्यादा पे करना मतलब इसका मतलब क्या है वैल्यू गिर गई है, समझ गए। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जब महंगाई बढ़ती है यानी inflation आता है तो दोस्तों जो भी करेंसी होती है उसकी वैल्यू गिरती है, क्योंकि वैल्यू गिरेगी तभी ज़्यादा पे करनी पड़ेगी ना। कहते हैं ना कि जब इंसान की वैल्यू गिर जाती है ना तो उसको ज़्यादा काम करना पड़ता है, ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं। अरे भैया जब आपने ढंग से नहीं पढ़ा होता है तो यूपीएससी की प्रिपरेशन में बताओ एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ता है नहीं पढ़ना पड़ता, बताना, बताइए। अगर आपने पहले नहीं पढ़ा है एग्जाम से तो एग्जाम के टाइम पर आपको इंजीनियरिंग के टाइम पे रात दिन पढ़ना पड़ता था नहीं पढ़ना पड़ता था? रात दिन किताबों पे गोल मटोल होते थे ना, तो वैल्यू गिर गई थी ना, इसीलिए एक्स्ट्रा अफोर्ड करने पड़ रहे हैं। तो सिंपल सी बात यह है दोस्तों, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि जब भी आपकी महंगाई बढ़ती है ना तो दोस्तों, तो जो करेंसी होती है, चाहे यहाँ पे India की बात करेंगे तो इंडियन रुपीज़ की वैल्यू क्या है कम हो जाएगी, क्योंकि वैल्यू कम है तभी तो ज़्यादा पे करना पड़ रहा है ना हमें। तो यहाँ पर एक वर्ड और आता है परचेजिंग पावर। परचेजिंग पावर का मतलब होता है चीज़ खरीदने की कैपेसिटी। तो कॉमन सी बात है वो भी क्या फर्क पड़ेगी। और एग्जाम्पल देता हूँ दोस्तों, दूसरा एग्जाम्पल आप ऐसे समझ लो, आप मार्केट में मैंने क्या कहा आपको, आप टमाटर लेने गए, कल थे दो रुपये के जी, आज आप मार्केट में गए तो तीन रुपये के जी टमाटर हो गए। तो कॉमन सी बात ही है, ऐसा तो है नहीं कि कल आपकी सैलरी दस रुपये थी आज सीधी ग्यारह हो जाएगी, भाई सैलरी थोड़ी ऐसे बढ़ती है। तो कॉमन सी बात है ना कि आपके पास पैसे तो वही हैं, लेकिन चीज़ आपको खरीदने के लिए ज़्यादा पे करना पड़ रहा है, तो आपकी परचेजिंग पावर कम हुई ज़्यादा हुई, बताओ। कल आप दो रुपये में एक किलो टमाटर लेके आए और आज आप अगर दो रुपये लेके जाओगे तो आपको एक किलो टमाटर नहीं मिलेंगे, आज आपको क्या है एक किलो से कम टमाटर मिलेंगे। तो इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं आपकी जो परचेजिंग पावर वो कम हुई है, यानी आज आपको टमाटर के लिए ज़्यादा पैसे पे करने पड़ रहे हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखना कि inflation यानी जब भी महंगाई बढ़ती है, इसका मतलब क्या है कि जो परचेजिंग पावर होती है कस्टमर की वो कम हो जाती है, मार्केट में चीज़ों के दाम बढ़ जाते हैं। चीज़ों में अगर हम बात करें तो food आ गए, कपड़े आ गए, चलिए हम बात करते हैं transport आ गया, हर एक चीज़ आ गई, ये सारी की सारी चीज़ें होती हैं। अपन बस में ट्रेवल करते हैं कई बार तो देखते हैं ना, जो लोग दिल्ली में रह रहे हैं, आपने एग्जाम्पल देखा होगा दो हज़ार पंद्रह सोलह में क्या था, दिल्ली मेट्रो का किराया था सर करोल बाग से सीपी जा रहे हैं घूमने तो पता चलता था सर ओनली आठ रुपये करने पड़ते थे, लेकिन फिर किराया बढ़ा तो सीधे ही क्या है सर तेईस रुपये सत्ताईस रुपये पे करने पड़ने लगे। तो बताओ महंगाई बढ़ी नहीं बढ़ी?
तो यही चीज़ें नहीं, धीरे धीरे क्या है, प्राइस बढ़ने लग जाती हैं। अब दोस्तों Inflation क्या मेजर करती है, यानी Inflation ये महंगाई है वो क्या मेजर करती है? बेसिकली अगर हम बात करें महंगाई का मतलब यहाँ पर यह है कि प्राइस है वो चेंज हो रही है, वो इंक्रीज होती जा रही है। अब एक बहुत ही अहम चीज़ ये आती है सबसे खास, कई बार आपको एग्जाम में स्टेट पीसीएस में किसी क्वेश्चंस मिल जाते हैं कि महंगाई अच्छी होती है या बुरी होती है। बताओ, जो महंगाई है, Inflation है, इट इज गुड और बैड? बताओ ये अच्छी है या बुरी है इकोनॉमी के लिए? दोस्तों जब तक आपको ये नहीं पता महंगाई किस रेट से बढ़ती जा रही है, हम कुछ नहीं कह सकते। ठीक है, महंगाई बढ़नी भी चाहिए, कैसे बढ़नी चाहिए वो मैं आपको समझाऊंगा कि महंगाई का बढ़ना जरूरी भी है, ठीक है, और महंगाई का ज़्यादा बढ़ना भी जरूरी नहीं है, यानी एक लिमिट तक ही। कहते हैं ना कि काम एक लिमिट तक हो तो ही अच्छा है। कहते हैं ना कि हर एक चीज़ लिमिट में होनी ठीक है, ज़्यादा एक्सट्रीम हो जाती है तो भी नुकसान करती है और बहुत कम होने का भी नुकसान है। मार्केट में महंगाई बढ़ने का एक फ़ायदा भी है, वो ये है कि सर मार्केट की इकोनॉमी ग्रो करती है। कैसे है वो मैं अभी आपको समझाऊंगा, ठीक है, ये सब हम समझेंगे धीरे धीरे। अब एक खास चीज़ है कि सर किसी भी प्रोडक्ट है या कोई भी सर्विस है उसके दाम बढ़ गए तो इसके पीछे कोई ना कोई तो कारण होगा, बिल्कुल। और दोस्तों इकोनॉमी में मैं आपको एक चीज़ बता दूं, दो वर्ड हैं वो आपको हमेशा याद रखने हैं, सारी इकोनॉमी में काम आएंगे आपके। एक होता है आपके सामने डिमांड, एक होता है वो होता है सप्लाई, ठीक है, डिमांड and सप्लाई। डिमांड का मतलब क्या है, अगर हम बात करें सीधी सी बात यहाँ पर कि भैया कितनी यहाँ पर डिमांड बढ़ रही है चीज़ों की, कितनी क्या है, एक तरीके से वो है कि हाँ चीज़ लाओ लाओ मार्केट में लेके आओ लेके आओ, समझ रहे हो, मांग। डिमांड का मतलब हो सकते हो हिंदी में मांग, कि मार्केट में मांग बढ़ रही है, मांग का मतलब किसी भी चीज़ की डिमांड। थोड़ा एग्जाम्पल से समझते हैं। और सप्लाई क्या है, जो आपकी आप अगर हम बात करते हैं मार्केट के अंदर जो भी आपकी पूर्ति की जा रही है, सप्लाई की जा रही है, उसकी हम बात करने वाले हैं। तो अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल से यहाँ पर समझाता हूँ। दोस्तों एक काफ़ी अच्छा एक सिंपल सा बहुत ही बेसिक एग्जाम्पल हम यहाँ पे कवर करते हैं ताकि अच्छे से आपको समझ में आ जाए कि डिमांड और सप्लाई का कॉन्सेप्ट क्या रहता है। सुनना ध्यान से। ये एक कंपनी है, ठीक है, ये आपकी मान लो एक यूपीएससी कंपनी है जो कि क्या है, नाम है इसका यूपीएससी जूस अड्डा, वैसे ही जो भी मान लो आप। और ये क्या है, बेसिकली मार्केट में डेली आप इमेजिन करो कि 100 पैकेट बिस्किट के निकाल रही है, यानी ये कंपनी मार्केट में डेली 100 पैकेट बिस्किट्स हैं वो मार्केट में निकाल रही है, यानी 100 पैकेट इससे बन के आ रहे हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों आप दुकान पर गए और तो पता चला कि आप दुकान पर गए तो बहुत सारे कस्टमर आ गए, ठीक है, आप ही नहीं आपके से बहुत सारे लोग चले गए, यानी पूरा का पूरा जो आपका करोल बाग है वो चला गया बिस्किट लेने कि भैया आज हम बिस्किट खाएंगे। इस दुकानदार के पास है मान लो दस पैकेट बिस्किट, इमेजिन करना मैं क्या कह रहा हूँ, दुकानदार के पास है सिर्फ दस पैकेट बिस्किट और आप सब पहुंच गए उसकी दुकान पर कि भैया बिस्किट दो, बिस्किट दो, मेरे को तो पार्ले जी खाना है जो कि हमारा ऑलराउंडर क्या है, फेवरेट है। अब कॉमन सी बात ही है, आप पहुंच गए उसके पास हजारों की संख्या में जितने भी लोग थे I don't know, तो बताओ डिमांड बढ़ी या नहीं बढ़ी, सोच के बताना, डिमांड बढ़ी या नहीं बढ़ी, यानी मांग बढ़ी या नहीं बढ़ी। अब आप ध्यान से देखना यहाँ पर दुकानदार ठीक है, लेकिन दोस्तों आप में से एक पर्सन ऐसा है, आप में से एक ऐसा पर्सन है जिसको बिस्किट जरूरी है, यानी उस आदमी को अगर बिस्किट नहीं मिला तो मान लो कुछ अनर्थ हो सकता है, या मान लो कि कोई छोटा बच्चा उसको बिस्किट खिलाना ही है, तो उस कंडीशन में बताओ कि वो आदमी, या मान लो कि आप खुद ही हो कि आपको बिस्किट चाहिए ही चाहिए, तो बताओ आप उस पार्ले जी के पाँच रुपए के बजाय दस रुपए भी दोगे नहीं दोगे, बताओ दोगे ना? डिमांड बढ़ी ना? डिमांड क्यों नहीं बढ़ी? अरे भैया साफ साफ बढ़ी कि मार्केट में क्या था, बिस्किट का एक ही डिब्बा था, दस डिब्बे थे, लेकिन खरीदने वाले आगे हजारों की संख्या में, डिमांड बढ़ गई कि मेरे को चाहिए, मेरे को चाहिए, मेरे को चाहिए। तो दुकानदार के पास क्या है, समस्या आ गई ना, यानी डिमांड बढ़ गई, तो दुकानदार क्या है, बार्गेनिंग करेगा। और एग्जाम्पल समझाता हूँ, आप कभी सब्जी मंडी गए हो? सब्जी मंडी तो गए होंगे, मम्मी के साथ गए होंगे, अकेले गए होंगे, तो देखा होगा कई बार सब्जी मंडी में जैसे टमाटर प्याज हैं, जब कम आते हैं मार्केट में, डिमांड शॉर्टेज रहती है। इवन एग्जाम्पल है धनिया का एग्जाम्पल ले लो, फिर भाई गर्मी के मौसम में धनिया नहीं होता, हरा धनिया, और आप दुकानदार को कहोगे ना धनिया के लिए तो कहेगा साहब पाँच रुपये देने पड़ेंगे थोड़े से, दो पत्ती के भी, देखा होगा आपने। क्यों? क्योंकि उस टाइम पे डिमांड बढ़ रही है, सब लोगों को धनिया चाहिए, लेकिन है थोड़ा वो, तो कॉमन सी बात है कि महंगाई बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, यानी उसके दाम बढ़ा देगा वो कि भैया ठीक है जिसको चाहिए वो दस रुपये देगा, उसको दूंगा मैं तो इतना धनिया, ठीक है। तो बताओ डिमांड का फर्क पड़ा नहीं पड़ा? यानी जैसे ही डिमांड बढ़ी बताओ महंगाई बढ़ रही है नहीं बढ़ रही? बिल्कुल बढ़ रही है सर, इसका फर्क पड़ता है। आप दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हो अगर डिमांड कम हो जाए, सीधी सी बात यह है जैसे सर्दियों में होता है, सर्दियों में क्या होता है, मार्केट में हरा धनिया खूब सारा आ जाता है, खरीदने वाले लोग होते नहीं हैं, क्योंकि धनिया क्या थोड़ा ठंडक करता है शरीर में, तो लोग कम खरीदते हैं, तो सर्दियों में धनिया क्या फ्री में दे देता है दुकानदार कि लो भैया ले जाओ, क्योंकि बहुत सस्ता हो जाता है। तो वहाँ पर क्या है, डिमांड कम हो गई है तो चीज़ें क्या है सस्ती हो जाती हैं। तो डिमांड का फर्क पड़ा नहीं पड़ा महंगाई पर? बिल्कुल सर फर्क पड़ा, आपने खुद देखा है। इवन जैसे आप एग्जाम देने जाते हो तो वहां पर आपने देखा है कि कैब वाले दादागिरी करते हैं, जैसे डिमांड बढ़ जाती है तो पैसे बढ़ा देते हैं तुरंत ही, तो वो महंगाई बढ़ना है नहीं है? बिल्कुल है सर, ठीक है। दूसरा है सप्लाई वाला कॉन्सेप्ट, हम बात करते हैं दोस्तों। डिमांड एंड सप्लाई क्या है, दोनों साथ चलते हैं, ठीक है। जैसे ट्रेन की पटरियां दोनों साथ चलती हैं ना, वैसे ही डिमांड एंड सप्लाई दोनों साथ चलते हैं, क्योंकि डिमांड बढ़ रही है इसका मतलब कहीं ना कहीं सप्लाई तो हो रही है ना। तो अब सप्लाई की बात करते हैं, <clears throat> सुनना ध्यान से, एक मिनट थोड़ा साफ कर लेते हैं इसको।
अब हम बात करते हैं सप्लाई की, कि सप्लाई का महंगाई पर कैसे क्या इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि ये दो बहुत चीज़ें हैं। दोस्तों सप्लाई का इंपैक्ट सीधी सी बात ये है, जैसे एग्जांपल लेते हैं कोविड का ही, सबसे बेस्ट एग्जांपल। दोस्तों कोविड नाइन्टीन के टाइम की बात है, ऑक्सीजन सिलेंडर थे, उनकी क्या है शॉर्टेज होने लगी थी, याद है ना, ऑक्सीजन सिलेंडर की शॉर्टेज होने लगी थी। रीजन क्या था सर? रीजन ये था सप्लाई नहीं हो पा रही थी। ध्यान होगा आपको, जब कोविड नाइन्टीन के टाइम पे अस्पतालों में सिलेंडर में ऑक्सीजन की दिक्कत आ रही थी ना, उस टाइम पे दोस्तों क्या था, हमारे देश में ऑक्सीजन का प्रोडक्शन तो हो रहा था, ऐसी बात नहीं है, ऑक्सीजन प्रोड्यूस हो रही थी ठीक ठाक, लेकिन दोस्तों सप्लाई नहीं हो पा रही थी, यानी जितनी डिमांड थी ना उतनी सप्लाई नहीं हो पा रही थी, समझ रहे हो? तो ये बड़ी समस्या थी, तो सप्लाई का फर्क पड़ता है। और एग्जाम्पल ले लो, दूसरा समझाता हूँ, उसी कोविड वाले से ज़्यादा अच्छा रहेगा। दोस्तों कोविड में क्या हुआ था, दिल्ली के अंदर जो बड़े-बड़े शहर थे वहां पर ऑक्सीजन के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे। क्यों बढ़ गए थे? क्योंकि सप्लाई नहीं हो पा रही थी। तो कॉमन सी बात है, ऑक्सीजन की सप्लाई अगर कम होने लग जाएगी, लग गई थी कोविड के दौरान दिल्ली में, तो क्या है, जो भी ऑक्सीजन दिल्ली में पड़ी थी उसको लोग क्या ज़्यादा खरीदना चाहते थे, सबकी इच्छा थी कि यार मेरे को भी चाहिए, मैं मर जाऊंगा, मैं मर जाऊंगा, तो वो क्या ज़्यादा पैसे दे रहे थे। तो बताओ महंगाई बढ़ी नहीं बढ़ी? यानी आप ये कह सकते हो, नहीं कह सकते हैं कि सप्लाई है ना अगर बढ़ रही है तो आपकी महंगाई क्या है, घटेगी। सप्लाई और महंगाई दोनों क्या है, इन्वर्सली चलते हैं। जैसे जैसे सप्लाई बढ़ेगी वैसे वैसे महंगाई कम होगी। और आज देखो, आज ऑक्सीजन खूब है तो महंगाई कहाँ है, ऑक्सीजन की दिक्कत नहीं है। तो सप्लाई का बहुत फर्क पड़ता है, यानी डिमांड, सप्लाई और महंगाई, ये सब चीज़ें आपस में क्या है, इंटरकनेक्ट है। दूसरा एग्जाम्पल बिस्किट वाला ही समझा दूं। भाई आज पार्लेजी कंपनी मार्केट में बिस्किट की डिमांड हो रखी है बहुत सारी। मान लो कि पार्लेजी बिस्किट की डिमांड हो रही है, डेली के सौ पैकेट चाहिए करोल बाग में। अगर दोस्तों पार्लेजी कंपनी ने मार्केट के अंदर आपने डेढ़ सौ पैकेट उतार दिए डेली के डेली, तो कॉमन सी बात है डिमांड कम हो जाएगी, चीज़ों की मारामारी नहीं रहेगी, तो मामला कंटिन्यूस चलता रहेगा, तो फर्क पड़ा नहीं पड़ा। और वहीं पे अगर पार्लेजी बिस्किट की कंपनी सौ की जगह डेली के पचास बिस्किट ही भेज रही है डिब्बे, तो मार्केट में हाहाकार मच जाएगा कि मेरे को चाहिए बिस्किट, मेरे को चाहिए, मेरे को चाहिए। तो उनका फर्क पड़ता है नहीं पड़ता, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है कि डिमांड और सप्लाई है ना, इसका डायरेक्टली इंपैक्ट पड़ता है महंगाई पर। कैसे पड़ता है वो मैंने आपको समझाया कि जब महंगाई बढ़ती है तो कॉमन सी बात है डिमांड बढ़ती है, सप्लाई कहीं ना कहीं कम हो रही है, तभी क्या समस्या आ रही है। तो इनका बैलेंस होना बहुत जरूरी है। तो इतनी बात से आपको क्या समझ में आया प्यारे दोस्तों, ये जो मैंने आपको बताया इन सारी कहानी से एक चीज क्लियर ही हो गई कि मार्केट में डिमांड यानी कि मांग प्लस में सप्लाई यानी कि आपूर्ति और प्लस में आपकी महंगाई, इन तीनों के बीच में एक बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। मैंने क्या कहा, इन तीनों के बीच में एक बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, यानी बिना बैलेंस के इकोनॉमी ग्रो नहीं कर पाएगी। ठीक है, तो वो भी हम अभी देखने वाले हैं। और दोस्तों इनके बीच में बैलेंस बनाना पड़ेगा, तो ये बैलेंस कौन बनाए, सोच के देखो, ये बैलेंस कौन बनाएगा। मैंने कहा कि मार्केट के अंदर डिमांड है, सप्लाई है और महंगाई, इन सब का समन्वय होना चाहिए, एक प्रॉपर सीक्वेंस होनी चाहिए कि कोई सी चीज़ ज़्यादा कम ना बढ़े, इन सबको मैनेज किया जा सके। और दोस्तों इसके लिए हमारे देश में क्या है, गवर्नमेंट ऑफ India ने, भारत सरकार ने क्या किया है, हमारे देश में भारत सरकार ने ये जो महंगाई का जिम्मेदारी है ना, ये दे रखी है हमारे देश में rbi, भारत का सेंट्रल बैंक, भारत का केंद्रीय बैंक जिसको बोलते हैं रिजर्व बैंक ऑफ India, जो कि भारत के सारे बैंकों का हेड होता है, प्लस में सरकार का बैंक है रिजर्व बैंक ऑफ India, उसको सेंट्रल बैंक भी बोलते हैं, सेंट्रल बैंक ऑफ India भी। तो दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ India ने rbi को बेसिकली ये पावर दे रखी है, rbi को ये जिम्मेदारी दे रखी है कि देखो भैया ये महंगाई आपको मैनेज करनी है, मार्केट के अंदर डिमांड सप्लाई महंगाई का जिम्मेदारी आपकी है, क्योंकि पैसा क्या है आपके पास में है, तो जिस आदमी के हाथ में पैसा है ना वही तो काम करता है, नहीं करता बताओ। अरे भैया घर में मम्मी कमाते हैं, पापा कमाते हैं, तो उन्हीं की चलती है, नहीं चलती? चलती है ना, समझ गए। तो वो वाली चीज है कि जिसके हाथ में लाठी उसके हाथ में भैंस होने वाली है यहाँ पर। तो सरकार ने क्या कर रखा है, हमारे देश में रिजर्व बैंक ऑफ India को पावर दे रखा है कि भैया आप मार्केट में महंगाई को संभालोगे। और दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ India ने बेसिकली एक monetry policy कमेटी बना रखी है, monetry policy कमेटी, यानी रिजर्व बैंक ऑफ India ने भारत में एक कमेटी बना रखी है और उस कमेटी का काम यह है कि मार्केट के अंदर पैसे का बैलेंस किया जाए, मार्केट में पैसे का हाहाकार भी नहीं, उसे दिक्कत भी नहीं, एक सिस्टमेटिक सीक्वेंस होनी चाहिए। तो उसके बारे में हम बात करेंगे आगे कि वो कैसे क्या काम करती हैं, कैसे महंगाई को मैनेज करती हैं, टाइप्स ऑफ महंगाई inflation के हैं, वो सब हम देखने वाले हैं। तो प्यारे दोस्तों बताओ यहाँ तक कोई डाउट है क्या? मैंने आपको महंगाई के बारे में बताया कि inflation क्या है, कैसे इसका इम्पैक्ट है वो पड़ने वाला है, ये सब हम देखने वाले हैं। अब दोस्तों इसके साथ दो तीन छोटे छोटे टर्म्स और हैं जो मैं आपको एक बार थोड़ा समझा देता हूँ, क्योंकि ये आपको न्यूज़पेपर में या काफ़ी बार मिल जाते हैं। जैसे एक वर्ड और होता है, वो होता है आपका deflation. Inflation का क्या मतलब था? महंगाई। Deflation का मतलब होता है दोस्तों मुद्रा अपस्फीति, यानी बेसिकली inflation का उल्टा, महंगाई के उल्टा, महंगाई की जस्ट उल्टी कंडीशन। सर महंगाई का उल्टा क्या हो सकता है? यानी सर चीज़ें बहुत सस्ती हो गई हों, उसको अपन बोलते हैं deflation. अब सर ये तो अच्छी बात है ना, कल आईफोन सत्तर हज़ार का आ रहा था और आज वही आईफोन क्या है तीस हज़ार में आ रहा है। सर ये तो मजे हो गए, बल्ले बल्ले वाली बात होगी, इसमें क्या दिक्कत है सर, deflation तो गुड है, अच्छी बात है। नहीं दोस्तों, deflation अच्छी चीज़ नहीं है। इसका लॉन्ग टर्म में अगर हम बात करें, मैंने क्या कहा, लॉन्ग टर्म में, लॉन्ग टर्म में दोस्तों इसको हमारे इकोनॉमी पे क्या है बुरा इंपैक्ट पड़ता है, क्योंकि इससे इंडस्ट्री क्या है तबाह हो जाती है। कैसे हो जाती है वो मैं भी आपको समझाऊँ। अभी मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि दोस्तों महंगाई का एक निश्चित रेट में बढ़ना जरूरी भी है, क्योंकि देश का डेवलपमेंट है ना वो बहुत ज़रूरी होता है। और दोस्तों महंगाई की एक रेट होनी भी चाहिए। बेसिकली कहा जाता है कि हर साल या ऑन एंड एवरेज अगर हम बात करें तो दो तीन परसेंट महंगाई है वो बढ़नी चाहिए। आपको कैसे बढ़नी चाहिए पहले वही क्लियर करता हूँ। दोस्तों आपको ध्यान होगा, जैसे आप में से काफ़ी सारे जो हैं वो मतलब गवर्नमेंट जॉब वगैरह में होंगे या प्राइवेट सेक्टर में, आपको ध्यान है कि जो सैलरी होती है ना वो हर साल इंक्रीज होती है, होती है नहीं होती, ठीक है। अब आप एक चीज़ देखना, मार्केट में लोगों की सैलरी इंक्रीज हो रही है, इसका हम लोगों के पास क्या है, पैसा हमेशा क्या है बढ़ता जा रहा है। इस साल मान लो आपकी सैलरी थी पाँच लाख रुपए पर ईयर, अगले साल मान लो आपकी साढ़े पाँच होगी, छः होगी, यानी धीरे धीरे क्या है आपकी सैलरी बढ़ती जा रही है। यानी मार्केट में क्या है लोगों के पास पैसा क्या है धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है। तो बताओ दोस्तों उसी उसी रेट के हिसाब से बताओ मार्केट में प्रोडक्ट की डिमांड, पैसे हैं वो बढ़ने चाहिए नहीं बढ़ने चाहिए, कैसे बढ़ने चाहिए और समझाता हूँ। दोस्तों इमेजिन करो पार्ले जी बिस्किट की कंपनी है वो वर्कर को सौ रुपये दे रही है, ठीक है, पार्ले जी कंपनी है वो वर्कर को सौ रुपये दे रही है पर डे के हिसाब से। लेकिन दोस्तों धीरे धीरे आपको पता है वर्कर की सैलरी बढ़ेगी, तो पता चला कि एक साल बाद मान लो पार्ले जी वर्कर की सैलरी होगी एक सौ बीस रुपये। लेकिन दोस्तों अब बताओ पार्ले जी कंपनी ने अपने वर्कर की सैलरी एक सौ बीस रुपये कर दी, तो उस कंडीशन में बताओ पार्ले जी कंपनी को अपनी बिस्किट की प्राइस को भी थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा नहीं बढ़ाना पड़ेगा? बढ़ाना पड़ेगा ना, बस। तो बताओ महंगाई जरूरी है नहीं है? यानी महंगाई का एक निश्चित वे में बढ़ना बहुत जरूरी है। अगर मैं आपको बताऊं तो ऑन एंड एवरेज हर साल लगभग दो से तीन परसेंट के आसपास अगर महंगाई बढ़ती जा रही है ना तो वो बुरी नहीं है, वो हमारे देश की इकोनॉमी को एक अच्छा इंडिकेट देती है। ये बात India की नहीं है, सब जगह के लिए एप्लीकेबल है, क्योंकि महंगाई का धीरे धीरे बढ़ना जरूरी है। वही ये दिखाती है कि मार्केट में डेवलपमेंट हो रहा है, इकोनॉमी बढ़ रही है देश की। लेकिन deflation क्या है सर? Deflation का मतलब ये होता है जब गुड्स एंड सर्विस की जो प्राइस है ना वो जनरली डिक्रीज हो रही है। आज आप मार्केट में गए टमाटर थे दो रुपये के जी, कल गए मार्केट में टमाटर एक रुपये के जी हो गए। अब आप बताओ इस कंडीशन में, अब परसों गए मार्केट में टमाटर हो गए पॉइंट पचास रुपये पर के जी या एक रुपये के जी जो भी है, तो बताओ इस कंडीशन में किसान को लॉस हुआ नहीं हुआ? सोच के बताना, किसान क्या करेगा? क्या भूखा नहीं मरेगा क्या बेचारा हो? बताओ, आपको तो फायदा दिख रहा है कि यार मैं तो खुश हूं, लेकिन दोस्तों सोच के देखो उस किसान का क्या, तो बताओ इकोनॉमी को नुकसान हुआ नहीं हुआ? जब एक एक रुपये किलो टमाटर हो जाएंगे, इतने सस्ते टमाटर हो जाते हैं, तो किसान क्या करते हैं बेचारे, आपने देखा होगा सब्जियां क्या है सड़कों पे फैला देते हैं, क्योंकि उनकी कॉस्ट ही नहीं निकलती। इसलिए दोस्तों चीज़ें ज़्यादा सस्ती होना भी सही नहीं है, क्योंकि जब प्राइस बहुत कम हो जाती है ना तो बहुत नुकसान होने लग जाता है चीज़ों में, मार्केट क्या क्रैश होने लग जाती है। तो ये आपको ध्यान रखना है, deflation का मतलब क्या है, जब प्राइस है वो क्या है कम होने लग जाती है, ठीक है। और ये बहुत ही गलत चीज़ है, क्योंकि इससे क्या है मार्केट में फिर धीरे धीरे बहुत सारे डिसएडवांटेज देखने को मिलते हैं। जैसा मैंने आपको बताया कि फार्मर्स को दिक्कत आनी शुरू हो जाएगी और ऐसे और सेक्टर को। आज मार्केट में आप देखो पार्ले जी बिस्किट चार रुपये का था, कल पता चला वो दो रुपये का हो गया, ठीक है, कोई खरीद नहीं रहा मान लो पार्ले जी को, तो दो रुपये का बिस्किट हो गया। तो दोस्तों बताओ कंपनी कैसे चलेगी, कैसे अपने वर्कर्स को सैलरी दे पाएगी वो, तो दिक्कत आएगी नहीं आएगी। यानी कहने का मतलब क्या है, deflation नुकसानदायक चीज़ है, ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एक आधी प्राइस थोड़ी बहुत बढ़ना घटना चल सकता है, लेकिन ज़्यादा लंबे टाइम deflation होना बहुत नुकसान है वो कर सकता है, ठीक है। ये हो गया आपका deflation, इसको बोलते हैं मुद्रा अपस्फीति हिंदी में। एक वर्ड और होता है दोस्तों, वो होता है आपका disinflation. ये क्या है disinflation, वो क्या था deflation, लेकिन यहां पर क्या है disinflation. दोस्तों disinflation का मतलब ये है कि जो महंगाई की रेट है ना, मैं ध्यान से वो सुनना मैं क्या कह रहा हूं, disinflation का मतलब ये है कि जो महंगाई की रेट है ना वो धीरे धीरे घट रही है। थोड़ा एग्जांपल देता हूं, मान लो कि इस महीने महंगाई है वो बढ़ी चार परसेंट से, अगले महीने बढ़ रही है छः परसेंट से, और अगले महीने बढ़ रही है आठ परसेंट से, अगले महीने बढ़ रही है दस, नौ परसेंट, दस, ऐसे बढ़ती जा रही है। लेकिन दोस्तों अगर इस महंगाई के बढ़ने की रेट कम हो जाए, जैसे इस बार मान लो कि एक परसेंट ही बढ़ी हो, अगले दो बढ़ी हो, अगले तीन बढ़ी हो, अगले साढ़े तीन बढ़ी हो, चार बढ़ी हो, ऐसे धीरे धीरे बढ़ रही है, इसको बोलते हैं disinflation. यानी disinflation का मतलब है inflation की रेट का डिक्रीज होना, inflation की रेट का डिक्रीज होना, यानी inflation तो बढ़ रहा है लेकिन उसकी रेट कम हो रही है। रेट कम कैसे, मैंने आपको समझाया कि जैसे आज मान लो कि आपकी inflation है वो पाँच परसेंट है, अगले महीने छः होगी, सात होगी, आठ, धीरे धीरे बढ़ती जा रही है, लेकिन अगर उसकी रेट कम हो, इस महीने पाँच, अगले महीने पाँच पॉइंट दो, पाँच पॉइंट तीन, नहीं, धीरे धीरे वो महंगाई की रेट बढ़ती जा रही है, इसको अपन बोलते हैं। थोड़ा एग्जाम्पल देता हूँ, <clears throat> जैसे आप यहाँ पर देखिए, ये मान लो दोस्तों आपकी एक गाड़ी है, थोड़ा समझना, ये आपकी एक गाड़ी है, ठीक है, हाँ ये आपकी गाड़ी है भाई, ये आप यहाँ पर बैठे हो दोस्तों, ये एक थोड़ा ऐसा ऐसे एरिया रास्ता है, आपने गाड़ी को रेस दी, यानी धीरे धीरे क्या है महंगाई बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है, और आपने महंगाई बढ़ाई बढ़ाई, और यहाँ पर जाके आपने क्या है रेस को छोड़ दिया, यानी आपने क्या है रेस से पैर हटा लिया। तो बताओ गाड़ी की स्पीड क्या है, ऐसा थोड़ी गाड़ी तुरंत यहाँ से यहाँ आ जाएगी, नहीं, क्या होगा सर, गाड़ी धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी ऐसे क्या स्पीड कम होती है, थोड़ी आगे बढ़ेगी और फिर धीरे धीरे नीचे आएगी। तो गाड़ो दोस्तों यहाँ से क्या हुआ, गाड़ी की स्पीड क्या है धीरे धीरे क्या है कम होने लग गई, इसी को बोलते हैं disinflation. यानी disinflation का मतलब है कि महंगाई का रेट का कम होना, कि महंगाई जिस तेजी से बढ़ रही है ना वो धीरे धीरे बढ़ रही है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, इसमें चीज़ों के प्राइस कम नहीं होते हैं ना, प्राइस ध्यान रखना ये चीज़।
Disinflation का मतलब ये नहीं है कि प्राइस है वो कम हो जाएंगे, नहीं नहीं, रेट कम हो जाएगी, ठीक है। जैसे और एग्जांपल आपको समझाऊं थोड़ा सा तो ऐसे समझ सकते हो। मान लो कि लास्ट ईयर पेट्रोल था, उसकी रेट ऐसे थी कि जनवरी में पचास रुपये, फरवरी में साठ, मार्च में सत्तर, फिर अस्सी, फिर नब्बे, ऐसे कुछ चल रही थी। लेकिन इस साल पता चला कि जो पेट्रोल की प्राइस है वो ऐसे हैं कि पहले सत्तर रुपये थी जनवरी में, फिर इकहत्तर हुई, फिर बहत्तर हुई, फिर चौहत्तर हुई, फिर पिचहत्तर हुई। तो नहीं क्या है, ये रेट कम हो रही है नहीं हो रही, धीरे धीरे, इसी को बोलते हैं Disinflation. तो Inflation क्या है, Disinflation क्या है and deflation क्या है, इन तीनों को क्लियर रखना। ये ऐसा नहीं है कि इनकी रबड़ी बना दो, रबड़ी मत बना देना, अदरवाइज एग्जाम में क्या रायता सारा फैल जाएगा। तो ये थोड़ा सा आपको ध्यान है वो रखना है। अब दोस्तों मार्केट में महंगाई के कुछ कॉजेज भी हैं, तो महंगाई के कुछ कारणों की तरफ हम जाएं इससे पहले थोड़ा सा मैं आपको आगे एक बार कुछ चीज़ें हैं वो टर्म्स दिखा लेता हूँ। जैसे तीन वर्ड आपको मिलते हैं, demand pull, cost pull and built in. क्या है समझाता हूँ। डिमांड पुल का मतलब यह है दोस्तों, जैसा मैंने आपको कहा, आप एक दुकान पर गए, आपने वो कहावत सुनी होगी, एक अनार सौ बीमार, वो बिल्कुल सही है, एक अनार सौ बीमार। तो बताओ भाई, मैंने आपको सबसे बेस्ट एग्जाम्पल कहा, आप एक दुकान पर गए और दोस्तों वहां पर एक ही अनार पड़ा है, यानी एक ही आपका क्या पोमेग्रेनेट पड़ा है, लेकिन उसको खरीदने के लिए छः सात लोग आ गए, तो बताओ दुकानदार उसको महंगा बेचेगा नहीं बेचेगा, ठीक है। तो वो क्या है, Demand-Pull inflation है, यानी क्या है, डिमांड बढ़ गई, इसकी वजह से महंगाई बढ़ी है, that is called demand pull inflation, ठीक है। अगला आता है cost push inflation. Cost push का मतलब क्या है, कॉस्ट बढ़ गई। दोस्तों पता चला कि अनार को प्रोड्यूस करने में, यानी अनाज का, अनार का पौधा लगाने में, उसकी केयर करने में, उसको दवाई देने में खर्चा बहुत हो रहा है। पिछले साल मान लो कि किसान को बेचारे को तीस रुपये पर केजी अनार पड़ रहे थे और इस बार पता चला कि क्या है, उसका खर्चा ही चालीस रुपये पर केजी हो गया, तो बताओ वो चीज़ें महंगी बेचेगा ना, तो वो कॉस्ट पुश हो गई, यानी क्या है, प्रोडक्ट पे खर्चा ज़्यादा होने लग गया, इसलिए दोस्तों महंगाई बढ़ गई, ठीक है। और एक होता है build in inflation. Build in inflation का महंगाई का मतलब ये है कि भैया धीरे धीरे प्रोडक्ट की प्राइस भी बढ़ रही है, प्लस में जो लेबर है कंपनी में उसके भी क्या है दाम धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, तो महंगाई बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी। आज आप देखो मार्केट में, जैसे मान लो कि फॉर एग्जांपल आप शैम्पू लेने गए, ठीक है, जैसे हेड एंड शोल्डर शैम्पू का एग्जांपल ले लो। पहले दोस्तों हेड एंड शोल्डर का जो बड़े वाला डिब्बा आता था वो मान लो कि आता था आपका तीन सौ रुपये का, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे वो चार सौ का हुआ, धीरे धीरे वो पाँच सौ को हुआ, क्योंकि उसकी कॉस्ट भी बढ़ गई, प्लस में जो वहाँ पे लेबर करी उनकी सैलरी भी बढ़ गई, तो धीरे धीरे क्या दोस्तों महंगाई बढ़ी, तो वो होती है बिल्ड इन वाली, ठीक है। तो ये तीन टाइप से महंगाई बढ़ती है जो मैंने आपको यहाँ पर समझाया, ठीक है। अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं Inflation के एक बार टाइप। दोस्तों महंगाई के कई टाइप होते हैं, महंगाई कई तरीके से बढ़ सकती है, वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। महंगाई के कई तरीके होते हैं।
कौन सी महंगाई फायदेमंद होती है, कौन सी नुकसानदायक होती है, क्या है, वो हम एक एक देखने वाले हैं। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा मैं आपको बता दूं monetry policy कमेटी के बारे में। दोस्तों भारत में, हमारे देश में पैसे का जो भी मैनेजमेंट है सारा का सारा, कि किस हिसाब से टैक्स वगैरह की अगर हम बात करते हैं आ रहा है, कैसे उसको मैनेज करना है, यानी हमारे देश में सरकार मार्केट में पैसे का क्या रेट होनी चाहिए, किस रेट पे ब्याज मिलना चाहिए वगैरह, ये सारा काम हमारे देश में rbi के अंदर एक monetry policy कमेटी नाम की एक अथॉरिटी बनाई गई है जो संभालती है। वो बेसिकली क्या करती है, वो हमारे देश के अंदर हम बात करते हैं तो चीज़ों के दाम वगैरह उनको स्टेबल रखती है, यानी हमारे देश की इकोनॉमिक ग्रोथ को संभालने का काम करती है monetry policy कमेटी नाम की संस्था। दोस्तों इस monetry policy कमेटी नाम की संस्था है ना, इसमें छह मेंबर होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है, छह सदस्य होते हैं। इन छह सदस्यों में से तीन सदस्य हैं वो तो होते हैं rbi की तरफ से, यानी रिजर्व बैंक ऑफ India की तरफ से, और तीन सदस्य होते हैं वो होते हैं गवर्नमेंट ऑफ India की तरफ से। यानी तीन सदस्य सरकार की तरफ से आते हैं, तीन सदस्य आपके rbi की तरफ से होते हैं, और ये सब मिलके अच्छा लोग आपस में डिसीजन लेते हैं कि महंगाई का कैसे क्या मैनेज करना है वगैरह सारा काम, कि इस बार बैंक रेट क्या होगी, कार लोन वगैरह को कैसे क्या मैनेज करना है, सारा काम ये ए टू जेड है। इनडायरेक्टली डायरेक्टली इनके पास अलग अलग टूल्स होते हैं, उनके द्वारा ही संभालते हैं, ठीक है। एक चीज आपको याद रखनी है कि हमारे देश में सरकार ने महंगाई को मैनेज करने की जिम्मेदारी है वो rbi को दे रखी है, और rbi हमारे देश में इसीलिए जिम्मेदार है कि महंगाई किस रेट से बढ़े। और दोस्तों सरकार ने rbi को ये जिम्मेदारी दे रखी है कि मार्केट में महंगाई है ना वो दो परसेंट से तो कम नहीं होनी चाहिए और छः परसेंट से ज़्यादा नहीं बढ़नी चाहिए। मैंने क्या कहा, हमारे देश में सरकार ने rbi को ये जिम्मेदारी दे रखी है कि भैया मार्केट में महंगाई है ना वो दो परसेंट से नीचे नहीं आनी चाहिए, यानी ज़्यादा भी रेट कम नहीं होनी चाहिए चीज़ों के, प्लस में छः परसेंट से ज़्यादा बढ़नी नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये काम दे रखा है, गोट इट। तो ये आपको ध्यान रखना है कि हमारे देश में rbi के पास महंगाई का क्या जिम्मेदारी है कि भैया दो से छः परसेंट के बीच में मैनेज करना है। अगर महंगाई छः परसेंट से ऊपर चली गई तो क्या होगा, हमारे भाई लोग क्या हैं तुरंत धरना देने बैठ जाएंगे केजरीवाल की तरह कि भैया हाहाकार, बीजेपी हाहाकार, आपने देखा होगा, ये कर दिया वो कर दिया, तो तुरंत धरना प्रदर्शन शुरू, क्योंकि सरकारें गिर जाती है ना India में, तो, तो ये बड़ी समस्या है। तो ध्यान रखना दोस्तों, हमारे देश में महंगाई को लेके क्या है, rbi को जिम्मेदारी दी गई है, और rbi बेसिकली महंगाई को दो से छः परसेंट के बीच में रखती है, क्योंकि अगर महंगाई बहुत कम हो जाती है इसका मतलब क्या है, चीज़ों के दाम घटने लग जाएंगे, और दोस्तों उससे दिक्कत क्या होती है, इंडस्ट्री खत्म होने लग जाती है, तो वो भी क्या है, नुकसानदायक चीज़ होती है, ठीक है। तो थोड़ा समझ में आया होगा दोस्तों इंडस्ट्री को कैसे नुकसान होता है वो भी मैं आपको बताता हूँ। देखिए एक एग्जाम्पल देता हूँ। मार्केट में मान लो दोस्तों कि चीज़ों के दाम बहुत सस्ते हो गए, एग्जाम्पल हम लेते हैं कि मान लो पार्ले जी बिस्किट है दोस्तों, वो पहले पाँच का आता था, अब मान लो दोस्तों महंगाई है, थोड़ा आप समझना चीज़ों की कि चीज़ें बहुत सस्ती हो गई, मान लो पार्ले जी बिस्किट दो दो रुपये में आने लग गया, तो दोस्तों बिस्किट बहुत सस्ता हो गया, तो बताओ कंपनी को फायदा होगा लॉस होगा? सर जी कंपनी को क्या है, लॉस होगा। दोस्तों कंपनी को अगर लॉस होगा यानी कंपनी को फायदा कम होगा, उस कंडीशन में बताओ वो जो एक्स्ट्रा वर्कर है इनको बाहर निकालेगी नहीं निकालेगी? क्योंकि भैया कंपनी को प्रोडक्शन भी कम करना पड़ेगा ना, तो कंपनी प्रोडक्शन कम करने के लिए क्या है, जो वर्कर्स हैं उनको कम करेगी, यानी वर्कर्स की क्या है छटनी करने लग जाएगी, तो उन वर्कर्स को बाहर निकालेगी। तो बताओ लोग बेरोजगार होंगे नहीं होंगे, समस्या बढ़ेंगी नहीं बढ़ेंगी? तो दोस्तों बहुत सारी समस्याएं कनेक्टेड होती हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा मैंने एक एंगल आपको समझा है कि किस तरीके से इनका इंपैक्ट है वो पड़ने वाला है, यानी मार्केट में हर एक चीज़ का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब दोस्तों कुछ महंगाई के टाइप हैं, उनको हम एक बार यहाँ पर देख लेते हैं। तो मोटे तौर पर दोस्तों inflation के ये कुछ टाइप हैं। एक होती है आपकी, यहाँ पर हम बात करते हैं creeping inflation. इसको हिंदी में अगर हम बात करें तो इसको बोलते हैं रेंगती हुई महंगाई, रेंगती महंगाई। साफ क्या है, creeping होता है रेंगती हुई महंगाई, ठीक है। या इसको बोलते हैं मंद स्फीति, स्फीति का होता है महंगाई को वर्ड यूज करते हैं, मंद स्फीति। दोस्तों जब मार्केट में महंगाई की रेट, मैंने क्या कहा, दो से पाँच परसेंट के अराउंड होती है, जब मार्केट में महंगाई की रेट दो से पाँच परसेंट के बीच में होती है, जैसे मान लो कि इस बार कोई चीज़ सौ रुपये की थी, अगले साल वो एक सौ दो की होगी, उससे अगले साल एक सौ तीन, चार, पाँच की होगी, तो वो चीज़ चलती है, यानी वो क्या है, creeping inflation है, ये क्या है, धीरे धीरे बढ़ रही है महंगाई। तो दोस्तों ये महंगाई क्या है, एक्सेप्टेबल होती है, यानी इसको क्या है, गुड महंगाई माना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। और दोस्तों ये महंगाई है ना, ये देश की ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट भी है, क्योंकि इस रेट से महंगाई बढ़नी भी चाहिए। तो आपको ध्यान रखना है कि मार्केट में महंगाई दो से पाँच परसेंट के बीच में से अगर बढ़ रही है ऑन एन एवरेज, तो वो गुड है, ये हमारे इकोनॉमी के लिए, नॉट ओनली India, हर एक देश के लिए अच्छी है, तो इसको गुड महंगाई बोलते हैं, आप बोल सकते हो ये अच्छी महंगाई है। तो ध्यान रखना creeping inflation क्या है, अच्छी होती है, क्योंकि वो इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए क्या है, महत्वपूर्ण। वहीं पर थोड़ी सी महंगाई क्या है, पहले तो ऐसे घसीट घसीट के चल रही थी, थोड़ी सी तेज चलने लग जाए, यानी क्या है, वो करने लगे, यानी महंगाई क्या है, चलती, इसको बोलते हैं चलती या चलित inflation. अगर दोस्तों inflation थोड़ी चलने लग जाए, पहले तो क्या घसीट घसीट के चल रही थी, अब क्या है थोड़ा एक्टिव होगी तो क्या है ऐसे walking करने लगी है, तो आपको पता है कि वो थोड़ा जल्दी क्या जाएगा, इसका मतलब क्या है, महंगाई की रेट थोड़ी और है। यानी अगर मार्केट में महंगाई की रेट लगभग पाँच परसेंट से दस परसेंट के आसपास है, यानी पाँच से ऊपर जा चुकी है और दस परसेंट के राउंड घूम रही है, इसके बीच में अगर महंगाई है, इसका मतलब क्या है, महंगाई बढ़ती जा रही है। दोस्तों ये महंगाई है ना, वो चिंताजनक होती है बस, यानी यहाँ पर क्या है, चिंता जरा जाती है कि यार मामला सीरियस हो सकता है, हमें क्या है यहाँ पर ध्यान देना है। और दोस्तों ये नुकसान कर सकती है।
क्योंकि चीज़ों के दाम तेज़ी से बढ़ने लग जाते हैं, बहुत फ़र्क पड़ता है इनमें। तो ये भी क्या है, थोड़ी खतरनाक होती है, लेकिन खतरा थोड़ा कम है। इसके बाद में एक होती है रनिंग। दोस्तों रनिंग Inflation है ना, ये बहुत नुकसानदायक होती है। अगर हम बात करते हैं रनिंग Inflation का मतलब ये है जब आपकी महंगाई है ना दहाई या सेकंड डिजिट को क्रॉस करने लग जाए, सेकंड डिजिट में पहुंच के आगे भागने लग जाए, यानी जब मार्केट में महंगाई, जैसे मान लो कि इस बार सौ रुपये की चीज़ थी, अगले साल वो एक सौ पंद्रह की होगी, एक सौ बीस की होगी, इसका मतलब क्या है, महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। और दोस्तों रनिंग Inflation है ना, ये बहुत नुकसानदायक होती है, इससे देश की इकोनॉमी को ज़्यादा नुकसान होता है, ये आपको ध्यान है वो रखना है। फिर एक आता है galloping. दोस्तों ये galloping वर्ड भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि galloping Inflation ज़्यादा आपको ना मिलेगा न्यूज़पेपर वगैरह में। Galloping का मतलब क्या है, महंगाई की रेट है दोस्तों वो दस परसेंट से ऊपर क्रॉस कर गई है और बीस परसेंट के राउंड घूम रही है। इसमें क्या है, बहुत ज़्यादा नुकसान होने लग जाता है, चीज़ों के दाम बहुत तेज़ी से बढ़ने लग जाते हैं। आज दूध चालीस रुपये का है, कल साठ का हो गया, सत्तर अस्सी नब्बे ऐसे रेट बढ़ने लग जाती हैं, तो क्या बहुत नुकसानदायक होती है। फिर एक आती है hyperinflation. दोस्तों hyperinflation का मतलब यह है जब महंगाई आपकी क्या है बहुत तेजी से दौड़ने लग गई। पहले तो क्या थी, घसीट घसीट के चल रही थी, ठीक थी वो तो, लेकिन जब चलने लगी वो फिर भी नुकसानदायक थी थोड़ी कम, लेकिन थोड़ी वो तेज भागने लगी वो और नुकसानदायक थी। हाइपर का मतलब क्या है, अब तो गोली हो ली है वो, नहीं रुकी नहीं रही है, महंगाई बहुत तेजी से बढ़ती जा रही है। आज सौ रुपये थी, कल दो सौ हो गई, इस तरीके से आप समझ रहे हो चीज़ों के दाम बढ़ते जा रहे हैं बहुत तेजी से, वो होती है hyperinflation. और दोस्तों ये इकोनॉमी बिजनेस सबके लिए नुकसानदायक होती है, यानी ये बहुत ही एक्सट्रीम कंडीशंस होती हैं, ठीक है। दोस्तों ये जो आपकी hyperinflation है ना, ये जो आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था ना, उसके बाद जर्मनी में देखी गई थी। जर्मनी में लगभग 1923 के अराउंड हुई थी, वहाँ पर चीज़ों के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, तो ये वहाँ पर देखी गई थी। और जो galloping Inflation है ये आपकी देखी गई थी कहाँ पर, वेनेजुएला में। वेनेजुएला के अंदर इसको देखा गया था। यानी चीज़ों के दाम क्या है बहुत एक्सट्रीम लेवल पे बढ़ने शुरू हो जाते हैं, जो कि बहुत नुकसानदायक होती हैं। तो ये कुछ मैंने आपको महंगाई यहाँ पर बताई। अब दोस्तों कुछ महंगाई के और भी टाइप होते हैं, यानी ये तो मोटे तौर पे हमने महंगाई के डिस्कस करें। अब क्या है, कुछ कई तरह की महंगाई और होती हैं, जैसे आपकी होती है यहाँ पे commodity inflation, currency inflation, branded inflation, hidden inflation. तो इनकी हम बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। तो आज के चैप्टर में ऐसा इतना ही है। आप लोगों के लिए क्वेश्चन है वो आपको जरूर अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन है वो है creeping Inflation के बारे में, यानी रेंगती हुई महंगाई के बारे में आपको चार स्टेटमेंट दिए गए हैं और आपको जो करेक्ट स्टेटमेंट है वो क्या है यहाँ पर आइडेंटिफाई यहाँ पर करना है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर प्रोवाइड करवाना और जो भी आपके डाउट्स हो दोस्तों आप मुझे अपडेट करना। तो आज के सेशन में इतना ही है। Thank you.